हेलो बच्चों, क्लास इलेवेंथ। तो लास्ट क्लास में हमने फोर्थ लॉ पढ़ा था, लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन का। तो उसके चार लॉ पढ़ लिए हैं हमने लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन के। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी। ठीक है, तो ये जो <clears throat> जॉन डाल्टन एक साइंटिस्ट थे, इन्होंने दी थी ये डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी। तो ये थ्योरी क्या थी, किस बारे में थी, उसके बारे में अब हम पढ़ेंगे। तो देखो इसके पोस्टुलेट्स क्या क्या थे, कि मतलब ये थ्योरी क्या कहती है। तो पहला देखो, matter is made up of extremely small indivisible and indestructible ultimate particles called atom. कि मैटर जो होता है, पदार्थ जो होता है, वो बहुत ही छोटे छोटे पार्टिकल्स से मिलकर बना होता है। ठीक है, और वो पार्टिकल्स इतने छोटे होते हैं कि आप उन पार्टिकल्स को तोड़कर और छोटा नहीं कर सकते। ठीक है, तो पदार्थ जो होता है वो छोटे छोटे पार्टिकल्स से मिलकर बना होता है, या फिर पदार्थ को इंग्लिश में बोलते हैं मैटर। तो मैटर जो है वो एक्सट्रीमली स्मॉल पार्टिकल्स से मिलकर बना होता है, और उन स्मॉल पार्टिकल्स को हम क्या बोलते हैं, एटम बोलते हैं। ओके, ये इसका फर्स्ट पोस्टुलेट। दूसरा देखो, atoms of the same elements are identical in all respects. किसी भी अगर एक एलिमेंट के एटम की आप बात करो, किसी भी एक तत्व के परमाणु की आप बात करो, तो वो जो है उसके सारे एटम एक जैसे होते हैं, सेम होते हैं। ठीक है, जैसे मान लो अगर हम हाइड्रोजन एलिमेंट के एटम की बात करें तो जितने भी एच एच होंगे वो सारे, वैसे तो हाइड्रोजन का एटम एच टू की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, तो जितने भी एच टू एच टू के एटम होंगे वो सारे एक जैसे होंगे। ठीक है, ऐसा नहीं है कि एक एच टू अलग टाइप का होगा, दूसरा एच टू अलग। अगर किसी एक एलिमेंट के एटम की बात कर रहे हैं तो उसके सारे एटम जो हैं वो एक जैसे होते हैं, आइडेंटिकल होते हैं। ठीक है, किसमें आइडेंटिकल होते हैं, शेप भी उनकी सबकी एक जैसी होती है, साइज भी उनका सबका एक जैसा होता है, मास भी और उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज भी एक जैसी होती है। तीसरा है, atoms of different element are different in all respects and have different masses and chemical properties. और डिफरेंट एलिमेंट के अगर हम बात करें एटम्स की तो वो डिफरेंट होते हैं हर तरह से, उनके मास भी अलग होते हैं, उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज भी अलग होती हैं, उनका सारी चीज़ें अलग होती हैं। जैसे अगर हम बात करें कि फ्लोरीन ले लो और ऑक्सीजन, तो फ्लोरीन के एलिमेंट, फ्लोरीन एक एलिमेंट है, ऑक्सीजन एक एलिमेंट है, मतलब तत्व है ये और ये भी एक तत्व है। तो इन दोनों के अगर हम एटम्स लें, फ्लोरीन फ्लोरीन के एटम लें और ऑक्सीजन, तो फ्लोरीन के एटम और ऑक्सीजन के एटम को अगर हम मिलाएँ तो वो दोनों तो अलग अलग होंगे, उनकी शेप भी अलग होगी, उनका मास भी अलग होगा, उनकी प्रॉपर्टीज भी अलग होगी। तो वो हर चीज, हर तरह से वो एटम्स जो है डिफरेंट एलिमेंट के वो डिफरेंट होते हैं। ठीक है, फोर्थ प्रॉपर्टी क्या है कि atoms is the smallest unit that take parts in chemical combination. Atom जो है, परमाणु जो है, वो सबसे छोटा हिस्सा होता है जो एक केमिकल कॉम्बिनेशन, जो केमिकल रिएक्शंस होती हैं उनके अंदर हिस्सा लेता, हिस्सा लेने वाला सबसे छोटा पार्ट जो होता है उसको एटम कहते हैं। हिंदी में एटम को परमाणु कहते हैं, ठीक है। फिफ्थ है atoms of two or more elements combine in a fixed ratio to form compound atoms, ठीक है। तो देखो किसी भी दो एलिमेंट के एटम आपस में जुड़कर कंपाउंड की फॉर्मेशन करते हैं। कंपाउंड मतलब यौगिक की फॉर्मेशन करते हैं। को, कोई किसी भी दो तत्व के परमाणु आपस में मिलकर यौगिक बनाते हैं। जैसे देखो दो परमाणु हमने ले लिया हाइड्रोजन और ये दो तत्व ले लिया हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, तो हाइड्रोजन के एटम H2 और ऑक्सीजन के एटम ये आपस में मिलकर H2O ये क्या बना दिया, एक कंपाउंड बना दिया, एक यौगिक बना दिया, ठीक है। तो दो या फिर दो, दो से ज्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। जैसे ये H, C और O ले लें तो ये सारे जुड़कर H2CO3 बना दे, कार्बोनिक एसिड इसको कहते हैं। तो दो या दो से ज्यादा एलिमेंट्स के <clears throat> atoms, दो या दो से ज्यादा तत्वों के परमाणु आपस में जुड़कर कंपाउंड बनाते हैं, ठीक है। उसके बाद देखो atoms neither be created nor destroyed during any physical और केमिकल चेंज। जो एटम होते हैं परमाणु, वो उनको ना ही आप बना सकते हो खुद से और ना ही आप उनको खत्म कर सकते हो खुद से, ठीक है। किसी मतलब कोई भी फिजिकल और केमिकल चेंज से आप ना उन परमाणु को बना सकते हो और ना ही उनको खत्म कर सकते हो, ठीक है। तीन टाइप के चेंज होते हैं, फिजिकल चेंज, केमिकल चेंज और न्यूक्लियर चेंज। तो <clears throat> physical और केमिकल चेंज से आप उनको नहीं बना सकते हो, न्यूक्लियर चेंज से क्रिएट कर सकते हैं हम उनको, ठीक है। फिजिकल, केमिकल और न्यूक्लियर चेंज, इन सब के बारे में आपने को आगे थोड़ा डिटेल में पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। फिलहाल के लिए ध्यान रखना है कि एटम्स जो हैं वो ना ही क्रिएट हो सकते हैं ना ही डिस्ट्रॉय हो सकते हैं किसी भी फिजिकल और केमिकल चेंज से, ओके। अगला है seventh, chemical reactions involve only combination, separation और rearrangement of atoms. Chemical reactions में क्या होता है, हमने अभी कहा कि एटम्स को ना हम क्रिएट कर सकते हैं, खुद से बना भी नहीं सकते और ना ही हम उनको खत्म कर सकते हैं। केमिकल रिएक्शंस में क्या होता है फिर, जैसे प्रोडक्ट्स बन जाते हैं ना नए नए, तो हम सोचते हैं कि वो वाले एटम्स खत्म करके हमने नए बना दिए, तो ऐसा नहीं होता है। केमिकल रिएक्शंस जो होती है उसमें कॉम्बिनेशन, सेपरेशन और रीअरेंजमेंट ऑफ एटम्स होता है कि जो एटम्स हैं वो आपस में जुड़ते हैं, सेपरेट होते हैं, उनका रीअरेंजमेंट हो जाता है। ऐसा नहीं होता कि वो ख़त्म ही हो गए या फिर नए क्रिएट हो गए, ठीक है। तो ये सारे तो जो थे वो किसके पोस्टुलेट्स थे? डाल्टन एटॉमिक थ्योरी के पोस्टुलेट थे, ठीक है। ये उसने अपनी थ्योरी दी, सारे पॉइंट्स उसने बताए। फिर जो इसने थ्योरी दी थी इसकी कुछ लिमिटेशंस थी, ठीक है, कुछ गलतियाँ थी इसकी थ्योरी में। तो वो क्या क्या थी देखो, it could explain the laws of chemical combination by mass but failed to explain law of gaseous by volume. ये जो इसने डाल्टन एटॉमिक थ्योरी दी थी इससे वो केमिकल कॉम्बिनेशन के तो सारे लॉ को एक्सप्लेन कर रहा था जो अभी हमने पीछे पढ़े थे ना वो सारे, लेकिन गैसियस वॉल्यूम के जो लॉ है, गैस और गैस जो वॉल्यूम से रिलेटेड होती हैं उसके जो लॉ है उनको ये जो थ्योरी है वो एक्सप्लेन नहीं कर पा रही थी। अगला है it would it could not explain why atoms of different element have different sizes, valencies etcetera. उसने पोस्टुलेट तो दे दिया कि वो सारे अलग अलग होते हैं, लेकिन वो इस चीज़ को एक्सप्लेन नहीं कर पाया कि ये सारे मास में, साइज में, वैलेंसी में अलग अलग क्यों होते हैं, ठीक है। उसका था it could not explain how and why atoms of different element combined with each other to form compounds, atom और मॉलिक्यूल। फिर ये इसकी जो थ्योरी थी वो इस चीज़ को भी एक्सप्लेन नहीं कर पाई कि एटम जो है अलग अलग तत्वों के जो परमाणु है वो एक दूसरे के साथ क्यों कंबाइन होते हैं और क्यों कंपाउंड्स की मॉलिक्यूल्स की फॉर्मेशन क्यों करते हैं, ठीक है। उसके बाद it failed to explain the nature of forces that bind together atoms in molecule. तो ये इस चीज को भी एक्सप्लेन नहीं कर पाया कि जो डिफरेंट डिफरेंट एटम्स हैं मॉलिक्यूल के अंदर वो आपस में कौन से फोर्सेस से जुड़े हुए होते हैं, ठीक है। It gave no satisfactory explanation between the ultimate particles of an element and that of a compound कि और जो किसी भी तत्व के पार्टिकल हैं और किसी भी कंपाउंड के पार्टिकल्स हैं उनके बारे में भी इस ये जो थी डाल्टन एटॉमिक थ्योरी ये एक प्रॉपर एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाई थी। तो ये सारे जो हैं ये डाल्टन एटॉमिक थ्योरी के पोस्टुलेट्स थे, ठीक है। तो पहले डाल्टन्स ने एटम्स को लेकर अपनी थ्योरी दी जो हमने भी पढ़ा, उसके क्या क्या पॉइंट्स थे जो उसने कहा, फिर उसके जो थ्योरी के पॉइंट्स थे उसके हिसाब से फिर उसकी थ्योरी में कुछ कमियाँ निकाली जो अभी हमने पढ़ी। तो इन सारी कमियों को दूर करते हुए फिर एक और थ्योरी आई जो थी मॉडर्न एटॉमिक थ्योरी, ठीक है। तो मॉडर्न एटॉमिक थ्योरी क्या थी वो हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। अभी पहले इसकी थ्योरी के क्या क्या पोस्टुलेट्स थे उसको ध्यान से समझना, ओके।